समकालीन विश्व राजनीति में आज हम एक नए प्रकरण ओजोन परत का अध्ययन करेंगे। ओजोन परत एक अत्यंत महत्वपूर्ण परत होती है, जो कि सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों से संपूर्ण जीवधारियों की रक्षा करती है। ओजोन परत ओजोन परत पृथ्वी के वातावरण में ओजोन गैस यानी कि O3 का एक आवरण है, जो कि पृथ्वी को सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से बचाती है। यह एक किस्म की छलनी है, जो कि पृथ्वी पर रहने वाले संपूर्ण जीवधारियों के जीवन को सुरक्षित करती है। यह परत पृथ्वी से 15 से 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर समताप मंडल में पाई जाती है। सूर्य से पृथ्वी पर पहुँचने वाली ऊर्जा में संतुलन स्थापित करने के लिए समताप मंडल में ओजोन का होना अत्यावश्यक है। यदि ओजोन नहीं होगी तो इससे पराबैंगनी किरणें सीधे पृथ्वी पर पहुंचेंगी और इससे संपूर्ण जीवधारियों का जीवन असुरक्षित हो जाएगा। ओजोन परत में छेद वैश्विक स्तर पर जो एक चिंता व्यक्त की जा रही है, वह है ओजोन परत में छेद यानी कि Ozone layer depletion. पृथ्वी पर बढ़ते कल कारखानों से जो प्रदूषण फैल रहा है, उन प्रदूषणों से कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरो कार्बन जैसी गैसों का निकलना कहीं ना कहीं ओजोन परत के लिए नुकसानदायक है। इन गैसों के कारण ओजोन परत की मोटाई कम हो रही है। ओजोन परत की इसी घटना को ओजोन परत का ह्रास कहा जाता है। ओजोन परत की जो मोटाई है, उसे हम डॉब्सन यूनिट में मापते हैं। इस परत में कमी के चलते सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें सीधे पृथ्वी पर पहुँच रही हैं, जो कि संपूर्ण जीवधारियों के लिए हानिकारक सिद्ध हो रही है। जब ओजोन परत में छेद होगा या ओजोन परत पतली होगी तो इससे निम्नलिखित नुकसान हो सकते हैं। ओजोन परत के छेद होने से पराबैंगनी किरणें सीधे पृथ्वी पर आएँगी और इससे विभिन्न प्रकार के चर्म रोग, त्वचा कैंसर, फेफड़ों की बीमारियाँ आदि हो सकती हैं। इस परत की के नुकसान से वातावरण असंतुलित हो सकता है। आज के इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, ओजोन परत के महत्व को स्पष्ट कीजिए। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी पर ओजोन परत के ह्रास के कारणों की व्याख्या कीजिए। तीसरा प्रश्न है, ओजोन परत को नुकसान पहुँचाने वाली गैसों के नाम लिखिए। चौथा प्रश्न है, ओजोन परत की मोटाई को किस इकाई से मापा जाता है? आज के प्रकरण में हमने पर्यावरण संबंधित एक जो चिंता, जिसे हम ओजोन परत का ह्रास या Ozone layer depletion कहते हैं, का अध्ययन किया कि किस तरह से ये परत हमारे लिए महत्वपूर्ण है और एक छलनी की तरह यह हमारे समताप मंडल में है और हमारे जीवन को सुरक्षित करने के लिए इसका होना अति आवश्यक है। हमें वैश्विक स्तर पर इसको बचाने के प्रयास करने चाहिए और जो गैसें इसे नुकसान पहुँचा रही हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इन गैसों के उत्सर्जन पर तत्काल रोक लगानी चाहिए ताकि हम इस परत को बचाने में कामयाब हो सकें।
आज के प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।